Hello everyone, welcome to the session. As the class अपनी इंग्लिश नो इंप्रूफ करन दे लेगी, मैं सारे अले इक नमा टॉपिक लेखे आई हैं, ते जुरूर थोड़े बहुत काम आएगा इंग्लिश नो इंप्रूफ करन दे लेगी, ते टॉपिक है गहा है, देली यूज एडियम्स, यानि रोजाना बढ़ते जा वन के से दिनाल मजाग करना, दूजा, पुल यूज सेल्फ तोगेदर, कैन दा मतलब काम दाउन, शांत हो जो, संभो अपने आपनू, the best of both worlds, कैन दा मतलब, an ideal situation, एक पौत ही वदिया, यापा कह सकने हैं, सब तो वदिया स्थितिया situation, to get bent out of shape, कैन दा मतलब, to get upset, परिशान होन, to make matters worse, एदा मतलब हुंत है, make a problem worse, किसी समस्या नो होर विगाड़न, you can say that again, that's true, I agree, वि तुसी ये दुबारा कै साक दियो, अगला, live and learn, कैन दा मतलब, make a mistake, ते उस तो सिखो, गल्ती करो ते सिख लो, ते make a mistake, ते उस तो बाद सिख भी लो, अगला, break the ice, make people feel more comfortable, जद कोई कहन दा है, भी break the ice, एदा मतलब, आले दो आले जड़े लोग बेठे हैगे हैं, ओधा नाल तुसी गालबात कर दे हो, ताकि ओहो, होर ज़ादा comfortable हो जानी, आपा कह साथे हैं, कुछ कहना, या जहा, कुछ करना, जीदे नाल तो आले दो आले जड़े लोग ह देल करन भी अपना पनुना नो महसूस हो, आगे चालते हैं, rain on someone's parade, एदा मतलब हुंदा है, कि तुसी किसे दा जड़ा कम है गया, भी गार दन दे हो, to spoil something, कोई चीज भी गार देना, piece of cake, easy and simple, जात कोई चीज बहुत असान हुंदी है, simple हुंदी है, उन्हों कहन दे है, आत एदा मतलब be alert, active, यानि सुचेत्रो, hit the sack, go to bed, जड़ा आपा के दे भी मैं थकिया हुं या, हुन मैं सोन जाने ता आपा कहसा किया, I'm gonna hit the sack, whole nine yards, एदा मतलब हुंदा है, everything, सब कुछ, a thumbs up, that's good, बदिया है, जड़ा आपा thumbs up देने ना मतलब सब ठीक है, up in the air, not yet finished, यानि अ कम पूरा नहीं होया, उत्ते हवा माविची हैगा, तैसी की अजदी कास में उमीद का दिया, तुसी एडियम्स यूज़ करने शुरू करोंगे, जित होनों कुछ नमा सिख करने मिले आता चानल में like, share, subscribe ज़रूर करे हो, फिर मिलांगे, till then take care, bye bye